Hello friends, UK knitting में आपका स्वागत है। आज मैं आपके साथ बहुत ही खूबसूरत पैटर्न शेयर करने जा रही हूँ। इस पैटर्न को आप ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। Ladies sweater, cardigan, koti, jacket, girls sweater, बच्चों के ऑल प्रोजेक्ट आदि में बनके बहुत ही खूबसूरत हमारा ये पैटर्न आ जाता है और फ्रंट साइड से हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट होता है। इस पैटर्न को बनाने के लिए हमने थर्टीन के मल्टीपल में फंदे डालने हैं, प्लस हमने सेवन फंदे एक्स्ट्रा डालने। दस नंबर की सिलाई में हमने इस पैटर्न को बना लेना है। सबसे पहले हम अपने प्रोजेक्ट के हिसाब से फंदे डालेंगे, फिर कोई सा भी बॉर्डर पैटर्न बना के कंप्लीट करेंगे। बॉर्डर पैटर्न कंप्लीट होने के बाद फ्रंट साइड से हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट होगा। दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। न्यू वीडियोज़ की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन दबाना ना भूलें। वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं और वीडियो को लाइक करना न भूलें। अब हम अपना पैटर्न बनाना स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, बॉर्डर कंप्लीट होने के बाद फ्रंट साइड से पैटर्न की फर्स्ट रो, पैटर्न की फर्स्ट रो में देखिए पहला फंदा उतार लेना है, धागा अपनी साइड करेंगे। अब देखिए नेक्स्ट तेरह फंदों में हमारा पैटर्न बनना स्टार्ट हो जाएगा। तो देखिए एक फंदा उल्टा आ जाएगा, धागा पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा, एक फंदा हमने बिना बुने उतारना है, फिर एक फंदा सीधा। अब देखिए जो सेकंड नंबर का फंदा हमने बिना बुने उतारा है इसको हम आगे ले जाएंगे और आगे का फंदा हम पीछे लाएंगे इस तरीके से। अब देखिए जिस फंदे को हम आगे ले गए इसको हम सीधा बुनेंगे, फिर धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा। फिर देखिए यहाँ पे एक जाली डालेंगे और दो का एक करेंगे, फिर एक जाली डालेंगे, दो का एक करेंगे, फिर एक जाली डालेंगे और दो का एक करेंगे, फिर एक जाली डालेंगे, दो का एक करेंगे। अब देखिए पहला फंदा छोड़ के यहाँ से लेके यहाँ तक ये हमारे तेरह फंदे हैं। तो देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह। इन्हीं तेरह फंदों का प्रोसेस हमने आगे रिपीट करना है। ये पहला फंदा छोड़ के यहाँ से लेके यहाँ तक ये हमारे तेरह फंदे हैं। इन्हीं तेरह फंदों का प्रोसेस हमने आगे रिपीट करना है और लास्ट में हमने एक फंदा उल्टा बुनना है, फिर धागा पीछे कर लेना है, एक फंदा सीधा, फिर एक फंदा हम बिना बुने उतारेंगे, फिर नेक्स्ट फंदा सीधा बुनेंगे। अब देखिए जो बिना बुना फंदा है इसको आगे ले जाएंगे, आगे का फंदा बैक साइड की तरफ से पीछे लाएंगे इस तरीके से। अब जिस फंदे को आगे ले गए इसको हम सीधा बुनेंगे, फिर एक फंदा उल्टा आ जाएगा और लास्ट का फंदा सीधा आ जाएगा। तो देखिए ये फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की फर्स्ट रो कंप्लीट हो गई। रॉन्ग साइड से देखिए सेकंड रो। अब सेकंड रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे, धागा पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा, फिर धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा, एक फंदा हम बिना बुने उतारेंगे, फिर एक फंदा उल्टा। अब देखिए जो फंदा हमने बिना बुने उतारा है इसको हम ऐसे बैक साइड की तरफ से आगे लाएंगे, आगे का फंदा हम पीछे ले जाएंगे। अब देखिए जिस फंदे को हम आगे लाए इसको हम उल्टा बुन के उतारेंगे, फिर धागा पीछे, एक फंदा सीधा, फिर धागा अपनी साइड। नेक्स्ट देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, आठ फंदे उल्टे, फिर धागा पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा, फिर एक फंदा उल्टा आ जाएगा, एक फंदा हम बिना बुने उतारेंगे, फिर एक फंदा उल्टा। अब देखिए जो बिना बुना फंदा है इसको हम बैक साइड की तरफ से आगे लाएंगे, आगे का फंदा पीछे। अब जिस फंदे को हम आगे लाए इसको भी उल्टा बुनेंगे, फिर धागा पीछे, नेक्स्ट फंदा सीधा आ जाएगा, फिर लास्ट का फंदा उल्टा। तो देखिए ये बैक साइड से हमारी पैटर्न की सेकंड रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए थर्ड रो। अब थर्ड रो में हमारा पैटर्न रिपीट होगा। तो देखिए रिपीट रो, पहला फंदा उतार लेंगे, धागा अपनी साइड करेंगे, एक फंदा उल्टा। थर्ड रो में हमारा पैटर्न रिपीट हो रहा है, धागा पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा, एक फंदा हम बिना बुने उतारेंगे, फिर एक फंदा सीधा। अब देखिए फ्रंट साइड की तरफ से देखिए जो फंदा हमने बिना बुने उतारा है उसको आगे लाएंगे और आगे वाला फंदा बैक साइड की तरफ से पीछे लाएंगे। जिस फंदे को आगे ले गए इसको हम सीधा बुनेंगे, फिर धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा, फिर यहाँ पे एक जाली डालेंगे, फिर दो का एक करेंगे, फिर एक जाली, फिर दो का एक करेंगे, फिर एक जाली डालेंगे, दो का एक कर लेंगे, फिर एक जाली डालेंगे और दो फंदे एक साथ बुनेंगे और एक फंदा बना लेंगे। ये देखिए, इन्हीं तेरह फंदों का प्रोसेस हमने आगे रिपीट करते जाना है। हमारे प्रोजेक्ट के हिसाब से हमारे जितने भी फंदे होंगे हमने इन्हीं तेरह फंदों का प्रोसेस बार बार रिपीट करते जाना है। देखिए पहला फंदा छोड़ के यहाँ से लेके यहाँ तक ये तेरह फंदे, इन्हीं तेरह फंदों का प्रोसेस हम बार बार रिपीट करते जाएंगे। और लास्ट में देखिए एक फंदा उल्टा, फिर एक फंदा सीधा, फिर एक फंदा हम बिना बुने, फिर एक फंदा सीधा। अब देखिए जो बिना बुना फंदा है इसको आगे ले जाएंगे, आगे का फंदा पीछे। अब जिस फंदे को आगे ले गए इसको सीधा बुनेंगे, धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा और लास्ट वाला फंदा सीधा। तो देखिए ये फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की थर्ड रो कंप्लीट हो गई। थर्ड रो में हमारा पैटर्न रिपीट हो रहा था। थर्ड रो को हमने पैटर्न की फर्स्ट रो की तरह बुनते हुए कंप्लीट किया। रॉन्ग साइड से देखिए फोर्थ रो, फोर्थ रो को हमने सेकंड रो की तरह बुनते हुए कंप्लीट करना है। तो देखिए पहला फंदा उतारेंगे, धागा पीछे कर लेंगे, एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, नेक्स्ट फंदा बिना बुने उतारेंगे, फिर एक फंदा उल्टा। अब देखिए जो बिना बुना फंदा है इसको उठाएंगे ऐसे बैक साइड की तरफ से और आगे वाला फंदा आगे की साइड से, जो अपनी साइड होगी वहाँ से उठाएंगे राइट नीडल में। अब देखिए जिस फंदे को हम लेफ्ट नीडल में उठा के आगे ले गए इसको भी उल्टा बुनेंगे, फिर धागा पीछे, एक फंदा सीधा, धागा अपनी साइड, आठ फंदे उल्टे, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, फिर धागा पीछे, एक फंदा सीधा, फिर देखिए एक फंदा उल्टा, एक फंदा बिना बुने उतारेंगे, फिर एक फंदा उल्टा, बिना बुने फंदे को हम आगे लाएंगे और आगे का फंदा पीछे, फिर जिस फंदे को आगे ले गए इसको भी उल्टा बुनेंगे, फिर धागा पीछे कर लेंगे, एक फंदा सीधा, फिर लास्ट का फंदा उल्टा। तो देखिए रॉन्ग साइड से हमारी पैटर्न की फोर्थ रो कंप्लीट हो गई। फोर्थ रो में हमारा पैटर्न रिपीट हो रहा था। फोर्थ रो को हमने पैटर्न की सेकंड रो की तरह बुनते हुए कंप्लीट किया। अब देखिए फ्रंट साइड से पैटर्न की फिफ्थ रो। अब हमने इन्हीं दो सिलाइयों के पैटर्न को बार बार रिपीट करते जाना है और बन के देखिए हमारा पैटर्न कुछ इस तरह से आ जाएगा। ये देखिए बहुत ही सुंदर, बहुत ही आसान पैटर्न है। आप इसे ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो कृपया लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और आप हमारे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.